नमस्कार, भारत और विश्व के विशेष जानकारियों की सीरीज के इस सफ़र में मेरे चैनल study life में मैं आप सभी का वेलकम करती हूँ। आज हम जानेंगे भारत में पहली ट्रेन का इतिहास। तो चलिए वीडियो आरंभ करते हैं। 16 अप्रैल अठारह को जब मुंबई और ठाणे के बीच पहली ट्रेन चली तो उस दिन सार्वजनिक अवकाश था। ग्रेट इंडियन पेनिनसुला रेलवे की चौदह डिब्बों वाली उस गाड़ी के आगे एक छोटा फॉकलैंड नाम का इंजन लगा था। पहली ट्रेन ने चौंतीस किलोमीटर का सफ़र तय किया। भारत में ट्रेन की कहानी अमेरिका में कपास की फसल की विफलता से जुड़ी हुई है। वहाँ अठारह में कपास की फसल को काफ़ी नुकसान पहुँचा था, जिसके कारण मैनचेस्टर और ग्लासगो के कपड़ा व्यापारियों को वैकल्पिक स्थान तलाशने के लिए विवश होना पड़ा। ऐसे में भारत उनके लिए सबसे मुरीद स्थान था। अंग्रेज़ों को प्रशासनिक दृष्टि और सेना के परिचालन के लिहाज से भी रेलवे का विकास करना तर्कसंगत लग रहा था। ऐसे में अठारह में लॉर्ड डलहौजी ने भारत में ट्रेन चलाने की संभावनाओं को तलाशनी शुरू की। डलहौजी ने बम्बई, कलकत्ता और मद्रास को ट्रेन से जोड़ने का प्रस्ताव दिया। इस पर अमल नहीं हो सका। अठारह में ग्रेट इंडियन पेनिनसुलर कंपनी कानून पारित हुआ और भारतीय रेलवे की स्थापना का मार्ग प्रशस्त हुआ। आशा है कि आप सभी को यह जानकारी अच्छी लगी होगी। विशेष जानकारी के सफ़र में एक नई जानकारी के साथ पुनः मिलेंगे। तब तक हमें दीजिए विदा। धन्यवाद।